Hi guys, welcome back to the channel. और क्रिप्टो के ज़ीरो टू हीरो कोर्स में आप सभी का फिर से welcome है। ये अपनी तरह का पहला ऐसा कोर्स है पूरी इंडियन कम्युनिटी में जो बनाया जा रहा है सिर्फ इस मकसद से कि जो इंडियन ऑडियंसेज है जिनको बहुत ज़्यादा भटकाया जाता है क्रिप्टो के नाम पे कि ये कॉइन ले लो वो कॉइन ले लो, सारी मिथ बस्ट करूँगा, सारी नॉलेज ज़ीरो से लेके हीरो वाली बना दूंगा और आखिर में इतने एक्सपर्ट हो जाओगे भैया किसी की एडवाइस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं तो कहता हूँ भैया इतने अच्छे हो जाओ कि मेरी भी ना लेनी पड़े कभी भी नहीं। ठीक, मेरा ये एजुकेशनल कंटेंट है, इससे कोई भी डिसीजन अपना न लेने की सोचना। ये कुछ वार्निंग्स दे रहा हूँ स्टार्टिंग में, फाइनेंशियल एडवाइज़र मैं नहीं हूँ। इसमें जो कुछ सिखा के जाऊँगा, इसमें छोटी छोटी अगर कोई गलती हो तो नीचे कमेंट में बताना, मैं उसे रीटेक करूँगा। बट हर चीज़ को ध्यान से सुनना, पूरा कोर्स लेके जाओ और जो कोर्स आपको जिस पार्ट पे जाना हो उसके टाइम स्टैम्प नीचे दिए गए उस पर जाके देख लेना, स्किप ना करना पूरा, तो ही आपका भला ज़्यादा होगा। सबसे पहले हम क्रिप्टो को स्टार्ट करेंगे ज़ीरो से। ज़ीरो मतलब अगर आप पहली बार क्रिप्टो का वर्ड सुन रहे हो तो आखिर है क्या CRYPTO Market. देखिए, आपने आज तक सुना होगा शेयर मार्केट के बारे में। शेयर मार्केट में क्या होता है कि शेयर्स होते हैं कई सारे, ठीक, तो उसमें क्या होता है कि लोग TRADING करते हैं। अब TRADING किस चीज़ की करते हैं? कंपनीज़ की। अब कंपनीज़ की वो TRADING कैसे करते हैं? कंपनीज़ जो होती हैं वो चलती हैं बहुत सारे पैसे से। अब उनमें जो पैसा लगता है, जनरली कंपनी क्या करती है, ओपन कर देती है अपनी कंपनी को, कहती है कि भैया लो लोग भी इसमें पैसे लगा सकते हैं। तो लोग जब उसमें पैसे लगाते हैं तो उसका दाम बढ़ने लगता है, कंपनी की ओवरऑल वैल्यूएशन यानी ओवरऑल कंपनी की कीमत बढ़ जाती है। जब ज़्यादा लोग उस पर ट्रस्ट करेंगे तो कंपनी महंगी हो जाएगी। सेम यही कॉन्सेप्ट एक और मार्केट में लगता है जो कि है क्रिप्टो की मार्केट। क्रिप्टो की मार्केट में क्या होता है कि अगर बिटकॉइन है और कोई भी कॉइन है, पहली चीज़ तो मैं आपको बता देता हूँ बिटकॉइन क्या है। बिटकॉइन बेसिकली सतोशी नाकामोटो शख्स ने एक ऐसा कॉइन बनाया जो दिखता नहीं है, जो डिजिटली आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप या फिर मोबाइल में होता है। और ये जो ऐसा कॉइन है जिसको यूनिक है, जो मतलब कि जिसको आप कॉपी नहीं कर सकते, किसी और के पास सेम बिटकॉइन नहीं हो सकता। ये बहुत बड़ी अच्छी चीज़ निकली और इसको ट्रैक जो है जनरली नहीं किया जा सकता कि आदमी कौन है उसके पीछे जिसके वॉलेट में ये कॉइन रखा हुआ है। जनरली आपके पास जो कैश आपके हाथ में नोट होते हैं उनसे ट्रैक किया जा सकता है कि वो नोट कहाँ से कहाँ जा रहा है। गवर्नमेंट जब चाहे उसमें कोई चिप लगा सकती है, कुछ भी कर सकती है आगे फ्यूचर में। बट हमें चाहिए था एक ऐसा सिस्टम जो कोई और ट्रैक ना कर पाए, जो जिस पे किसी एक का हक ना हो, ऐसा कोई फाइनेंशियल सिस्टम। तो नोट वगैरह जो छपते हैं उस पर तो आपके कंट्री के, जैसे हमारे वहाँ आरबीआई का जो चलता है कि उस पर आरबीआई की मनमानी चलेगी, जैसे आपका यूएस हो गया वहाँ की ट्रेजरी का चलता है। तो ऐसे हर कंट्री का अपना खुद का होता है कि वो देखती है कि भैया हम कितना पैसा छापेंगे कितना नहीं छापेंगे। अक्सर ऐसा होता है उनके पैसा ज़्यादा छापने से क्या हो जाता है कि इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, महंगाई बढ़ जाती है, उनके कम छापने से भी दिक्कतें आ जाती हैं। तो दोनों तरफ से दिक्कतें होती हैं। तो हमें चाहिए थी एक ऐसी करेंसी जो इन सब चीज़ों से अनअफेक्टेड हो, जिसकी सप्लाई सेम रहे, जिसकी सप्लाई नहीं बढ़ाई जा सकती। अब सप्लाई जब मैं बोलता हूँ, सप्लाई का मतलब क्या है? सप्लाई का मतलब होता है किसी भी चीज़ की गिनती में कितना वो होगा। ठीक, जैसे आपके पास जो कैश होते हैं नोट, गवर्नमेंट और छाप सकती है कभी भी, उसकी कोई लिमिट नहीं है।
वैसे ही बिटकॉइन की एक फिक्स लिमिट है, यही उसकी एक बहुत अच्छी खासियत है। फिक्स लिमिट आप कैसे देख सकते हो? आप जाओ coinmarketcap.com में, यहाँ पर कॉइनों की लिस्टिंग होती है। एक तरह से ये आपका खाता बुक होता है जहाँ पर सारे कॉइन लिखे हुए हैं। यहाँ जब आप बिटकॉइन के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ साइड में आपको दिखेगा कि मैक्सिमम सप्लाई और सर्कुलेटिंग सप्लाई, आखिर इसका मतलब क्या होता है। Let me show you. ये जो आपको साइड में सर्कुलेटिंग सप्लाई दिख रहा है, यहाँ 19 मिलियन दिख रहा है, ठीक, और यहाँ पे आपको मैक्सिमम सप्लाई दिख रहा है 21 मिलियन, ठीक। 21 मिलियन का मेरा मतलब क्या है, 21 मिलियन टोटल क्रिप्टो होंगे, बिटकॉइन होंगे दुनिया में कभी भी फ्यूचर में, ठीक। उन 21 मिलियन से ज़्यादा कभी हो ही नहीं सकते। तो अभी तक 19 मिलियन बन गए। अब बिटकॉइन का कुछ ऐसा मैकेनिज्म है कि पिछले 10 साल से बिटकॉइन बनते ही जा रहे हैं और बनते ही जाएंगे तब तक जब तक ये 21 मिलियन नहीं हो जाते। 21 मिलियन होने के बाद इसका बनना रुक जाएगा। इसीलिए जब तक ये बन रहे हैं तब तक लोग ये मान के चलते हैं कि इसका प्राइस बढ़ेगा, क्योंकि पूरी दुनिया इसके बारे में जानती नहीं और हर बार नए लोग आते रहेंगे। तो ये है कॉन्सेप्ट बिटकॉइन का। जैसे जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई कंपनी में लोग पैसा लगाते हैं तो उसका दाम बढ़ना शुरू हो जाता है, वैसे वैसे बिटकॉइन के बारे में जैसे जैसे लोगों को पता चलेगा, ऑब्वियस सी बात है उसका जो है दाम बढ़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि सर्कुलेटिंग सप्लाई या फिर मैक्सिमम सप्लाई बिटकॉइन की खाली 21 मिलियन है, तो कॉइन तो हम घटा नहीं सकते, तो इसका मतलब है उसका प्राइस बढ़ेगा। अब आपको बहुत कंफ्यूजन हो रही होगी, मैं सिंपल से बताता हूँ मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। सप्लाई एंड डिमांड आपको इससे समझना होगा। फाइनेंस में एक कॉन्सेप्ट होता है सप्लाई एंड डिमांड का। सप्लाई एंड डिमांड का मतलब होता है किसी भी चीज़ की गिनती कम है तो उसकी कीमत ज़्यादा होगी, किसी भी चीज़ की गिनती ज़्यादा है तो उसकी कीमत कम होगी। मतलब अगर आपके पास 10 यहाँ पर सेब रखे हुए हैं, ठीक, और 10 सेब आप बेचने जाओगे तो आप एक सेब की कीमत जो है मान लो कुछ भी रख लो, एग्जाम्पल के लिए 40 रुपये रख लो, ठीक, एक सेब की कीमत 40 रुपये रखो और 10 सेब बेचोगे तो 400 हो गए। मान लो आप एक ऐसी जगह पे हो जहाँ पर सेब कहीं आसपास आता ही नहीं दूर से, तो गिनती के सेब बहुत कम है और आपके पास भी सेब खाली खाली 4 है, तो आप एक सेब को चाहो तो 100 पे बेच सकते हो, वहाँ के लोग मना भी नहीं करेंगे। क्यों मना नहीं करेंगे? क्योंकि आसपास है भी नहीं कोई सेब। तो इस तरह से लोग सप्लाई और डिमांड का खेल चलता है दुनिया में, यानी जहाँ पर गिनती कम होगी या फिर अगर पूरी दुनिया में ही गिनती कम है तो उस चीज़ का वैल्यू जो है बढ़ जाएगी। जैसे सोने की वैल्यू इतनी ज़्यादा क्यों है, डायमंड की वैल्यू इतनी ज़्यादा क्यों है, इसी तरह से बिटकॉइन की जो सप्लाई है वो खाली 21 मिलियन है। तो लोगों को जब पता चलेगा पूरी दुनिया की आबादी कितनी है, 8 बिलियन से ज़्यादा, ठीक, और 21 मिलियन है खाली, तो मतलब एक आदमी, हर एक आदमी के पास एक पूरा बिटकॉइन आएगा भी नहीं अगर पूरी दुनिया में बिटकॉइन छा गया। तो इसका मतलब है लोगों में हड़बड़ी मचेगी टाइम के साथ। जब अगले 100 साल तक लोगों के पास बिटकॉइन नहीं आएगा तो हड़बड़ी मचेगी, और हड़बड़ी मचेगी तो बिटकॉइन का प्राइस बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि गिनती तो सेम है ना, सप्लाई तो सेम है। जैसे आपको पता है सेब का कॉन्सेप्ट कि 10 सेब हैं, उन्हीं 10 सेब की कीमत एक शहर, ऐसे शहर में बहुत कम होगी जहाँ पर बहुत सारे सेब है, लेकिन उसी सेब की 10 सेब की कीमत उस शहर में ज़्यादा होगी जिस शहर में सेब ही नहीं है आसपास। तो वही सेम चीज़ है, बिटकॉइन जैसी करेंसी कहीं और है ही नहीं। तो बिटकॉइन पूरी दुनिया में सबसे कम 21 मिलियन है, तो हर एक इंसान को एक एक मिलेगा भी नहीं। इस वजह से बिटकॉइन की वैल्यू है। तो इसके साथ हमारा पहला पार्ट खत्म होता है कि बिटकॉइन आखिर क्यों बढ़ता रहेगा और आखिर था क्या क्रिप्टो। तो क्रिप्टो के बनने के बाद अब सेकेंड पार्ट में चलते हैं। बिटकॉइन के बनने के बाद क्या हुआ कि बिटकॉइन की कॉपीज़ बनी। बिटकॉइन की सिस्टम को कॉपी करते करते और सारे कॉइन बनने स्टार्ट हुए। चाहे इथेरियम को ले लीजिए, टेदर को ले लीजिए। टेदर स्टेबल कॉइन है जिसकी वैल्यू $1 रखी जाती है। इनके बारे में बाद में चर्चा करेंगे। तो आपको समझ में आ गया, बिटकॉइन के बाद उनकी कॉपी बनाई गई, कुछ कुछ कमियां बिटकॉइन की निकाल के उनमें सुधार करके और सारे कॉइन बनाते गए। तो ऐसा करके आप coinmarketcap.com या फिर coingecko.com पे जा सकते हो। ये दो ऐसी वेबसाइट है जिन पर सारे दुनिया के COINS लिस्टेड है। अब आप कहोगे बिटकॉइन के अलावा COINS क्यों हैं, ये जो 13,000 कॉइन यहाँ दिखा रहा है और यहाँ 19,000 कॉइन दिखा रहा है, इतने COINS क्यों बन गए? देखिए जनरली क्या होता है कि क्रिप्टो में बिटकॉइन तो सबसे राजा है इन सबका, पर बिटकॉइन की कुछ कमियों को सॉल्व करने के लिए कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स आए। कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स गिनती के ही आए हैं, 50, 100, 200 होंगे। लेकिन ये जो 19,000 COINS है ना, ये सब बकवास हैं। मतलब इसमें क्या हुआ कि क्रिप्टो का कोई भी रेगुलेशन नहीं था इससे पहले, सरकार को भी नहीं पता कि इसको लेकर कैसे काम करना है, क्योंकि जनरली इतनी अवेयरनेस नहीं होती, ठीक, लोगों को नहीं पता होता ये कैसे काम करता है, लोगों को बहुत डीप में मैथ पढ़नी पड़ेगी इसको जानने के लिए। इस वजह से क्या होता है कि लोगों को बेवकूफ़ बनाना आसान है, कह देंगे ये कॉइन हमने बना दिया है, ये भी बिटकॉइन की तरह होगा तो ले लो इसको। तो इस वजह से क्या होता है, हर कॉइन को लोग बेचने की कोशिश करते हैं। इस तरह से करते करते 17 से 15 हज़ार COINS मैं कहता हूँ इसमें बकवासी कॉइन भरे हुए हैं, ठीक। तो ऐसे COINS से आपको बच के रहना है। अब आपको नॉलेज हो गई है कि बिटकॉइन क्यों ज़रूरी है, ठीक। बिटकॉइन इकलौता वो है जो ओरिजिनल था, बिटकॉइन की बाकी सब कॉपी हैं, उनके ही कॉन्सेप्ट को कॉपी करके बनाए गए हैं। अब चलते हैं हम अपने थर्ड पार्ट पे, जो कि है बिटकॉइन को ट्रेड किस तरह से किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है। देखिए ट्रेड करने से पहले आपको पता होना चाहिए कितने COINS हैं। COINS जानने के लिए आप यहाँ पर आ सकते हो, ठीक। थर्ड पार्ट अगर हम जानें तो TRADING व्यू एक ऐसी वेबसाइट है, tradingview.com पर अगर आप आओगे तो इस वेबसाइट पर क्या होता है, TRADING होती है लोगों की जनरली। क्या TRADING कैसे होती है, ये एक चार्ट होता है आपके सामने, ठीक, इस तरह का लाइन में बन के आ रहा है, लेकिन ये लाइन में नहीं होता। जनरली ट्रेडर कैसे ट्रेड करते हैं, आपको क्या करना है, साइड में साइन का बटन होगा, साइन इन कर लो, अकाउंट बना लो। अकाउंट बनाने के बाद आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर सर्च मार्केट्स में जाओगे और यहाँ पर आप बिटकॉइन सर्च करोगे, ठीक। बिटकॉइन सर्च करोगे, सिम्बल्स में जाना, बिटकॉइंस में जाओगे और यहाँ पर आपको दिखाने लगेगा बिटकॉइन। जैसे मान लीजिए बिटकॉइन यहाँ पर दिखा रहा है बहुत तरह के, बिटकॉइन फ्यूचर्स में चले जाओ, बिटकॉइन MARKET CAP में चले जाओ, बिटकॉइन टेदर यूएस आपको सेलेक्ट करना है यूएसडीटी के पेयर में, और आपको यहाँ पर लॉन्च चार्ट पे क्लिक कर देना है। इस तरह का चार्ट आपके सामने खुलेगा। अब घबराओ मत, क्या होता है इसको जानने से पहले मैं आपको एक और चीज़ समझाना चाहता हूँ जल्दी से।
देखिए, सबसे पहले आपको जानना होगा बिटकॉइन की सप्लाई का खेल क्या है, तभी आप समझ पाओगे सारे क्रिप्टो की सप्लाई का खेल। अब सप्लाई के खेल पर चलने के लिए हम अपने नेक्स्ट जो है चैप्टर में चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर जो है मैंने आपको बता दिया था ऑलरेडी, सप्लाई एंड डिमांड जो है वो कैसे वर्क करता है। जब सप्लाई कम होती है तो डिमांड ज़्यादा होती है, इस वजह से प्राइस ज़्यादा होता है, ठीक। जब सप्लाई ज़्यादा होती है तो डिमांड कम होती है, हर एक कॉइन की वैल्यू गिर जाएगी। जैसे हर एक सेब की वैल्यू बढ़ा दे रहा था वो आदमी, तो इसी तरह से सप्लाई ज़्यादा होगी तो हर एक सेब की वैल्यू कम होगी, सप्लाई कम होगी तो हर एक सेब की वैल्यू ज़्यादा होगी। इसी वजह से बिटकॉइन की मान लो टोटल सप्लाई, मतलब मान लो बिटकॉइन एक ऐसे समय पे ले लो, अभी 19 मिलियन बिटकॉइन बन चुके हैं, ठीक, बिटकॉइन 19 मिलियन बन चुके हैं। तो अब आपके सामने मैं आपको कैलकुलेटर ओपन करके दिखाता हूँ कुछ चीज़। देखिए 19 मिलियन बिटकॉइन बन चुके हैं टोटल, और हम यहाँ पर लिखेंगे 19 1 2 3 1 2 3, ये 19 मिलियन हमारा बन गया, 3 3 6 19 मिलियन COINS हमारे बन चुके हैं, ठीक। अब मान लो 19 मिलियन कॉइन बने हैं और लोगों का पैसा इसमें लगता रहा लगता रहा और इसका प्राइस बढ़ के हो गया 19,485। जब 19,485 इसका प्राइस हो गया तो एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं टोटल बिटकॉइन में कितना पैसा लगा हुआ है। ये आप कैसे कैलकुलेट करोगे पूरी दुनिया का कितना लगा हुआ है। तो मान लो एक कॉइन की वैल्यू है 19,485 और आपको पता है सर्कुलेटिंग सप्लाई, यानी कि जो सप्लाई इस समय सर्कुलेट हो रही है, घूम रही है मार्केट में, यानी अभी 2 मिलियन बननी बाकी है, यानी 20 और 21, यानी 2 मिलियन कॉइन बनने अभी बाकी हैं, लेकिन 19 मिलियन कॉइन बन चुके हैं। और उन 19 मिलियन कॉइन के प्राइस को, करंट प्राइस को मल्टीप्लाई कर दो 19,500 से, तो आपका क्या आएगा। ये वैल्यू को हम क्या कहते हैं, रुको इक्वल पे क्लिक करूंगा और ये वैल्यू आई हमारी। अब ये वैल्यू का मतलब क्या है, यहाँ देखो इससे मिलती नहीं है, मिलती जुलती नहीं लग रही है वैल्यू आपको, ज़रा जूम करने दो, यहाँ पर दिखा रहा था ये, तो let me show you. यहाँ देखो ये क्या है, ये MARKET CAP के नीचे लिखा हुआ 371 बिलियन, ठीक, और हमारा आंसर क्या आया 370 बिलियन, ठीक। तो हमने एग्जैक्ट वैल्यू नहीं डाली थी इस वजह से यहाँ पर दिखा रहा। तो ये दोनों मिलते जुलते क्यों हैं, आखिर ये क्या वैल्यू है? ये तो आपको पता चल गया कि MARKET CAP नाम की जो चीज़ है यहाँ पर लिखी हुई, ये कैसे निकाली गई है। ये निकाली गई है प्राइस को मल्टीप्लाई करके उसके सर्कुलेटिंग सप्लाई से, ना कि मैक्सिमम सप्लाई से। मैक्सिमम सप्लाई तो वो है ना जिसमें वो भी इंक्लूड है जो अभी बनी ही नहीं, हम उससे मल्टीप्लाई करते हैं जो अभी सर्कुलेट कर, यानी अभी मार्केट में है, उससे मल्टीप्लाई करेंगे प्राइस को तो हमें ये चीज़ मिलती है जिसको कहते हैं हम MARKET CAP. MARKET CAP वो टोटल पैसा है जो दुनिया के इंसानों का लगा हुआ है बिटकॉइन में। समझ में आ रहे हो? अपने दिमाग से लगाओ कि 19 मिलियन COINS हैं और एक कॉइन की वैल्यू है $19,500, तो टोटल कितना हो गया 370 बिलियन डॉलर जो है पूरी दुनिया में लोगों के लगे हुए हैं बिटकॉइन में। तो ये है हमारा थर्ड कॉन्सेप्ट जो आपको पता होना चाहिए कि MARKET CAP क्या होता है, और करंट प्राइस क्या होता है और सर्कुलेटिंग सप्लाई क्या होता है। जब हम करंट प्राइस को सर्कुलेटिंग सप्लाई से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिलता है बिटकॉइन का MARKET CAP. इसी तरह आपने एक इंपॉर्टेंट चीज़ जान ली क्रिप्टो में, जो आपको हमेशा किसी भी कॉइन को खरीदते वक्त देखनी चाहिए। कैसे? जब आप ले रहे हो किसी कॉइन को, मान लो इनमें से कोई भी कॉइन आपको लेना है, पोलका डॉट को उठा लेते हैं। पोलका डॉट की आपने देखी यहाँ सर्कुलेटिंग सप्लाई साइड में लिखी हुई है 900, यहाँ पर देखिए 987 मिलियन डॉट बने हैं अभी, और टोटल सप्लाई कितनी है 1.1 बिलियन। उसको हम नहीं लेंगे, हम सर्कुलेटिंग सप्लाई को लेंगे 987 मिलियन, और पूरी गिनती नहीं डाल रहा हूँ इसलिए थोड़ा आंसर अलग आया हो सकता है। और प्राइस क्या चल रहा है 7.27, तो हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे, 7.27 को मल्टीप्लाई करेंगे 987 मिलियन से, 1 2 3 1 2 3, और जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आ रहा है ये 7 बिलियन। 7 बिलियन यहाँ देखो ज़रा क्या दिखा रहा है MARKET CAP में, 7 बिलियन दिखा रहा है मैं लगभग, और थोड़ा ज़्यादा दिखा रहा है क्योंकि मैंने पूरी गिनती नहीं डाली थी। MARKET CAP आप समझ गए होंगे क्या होता है। तो आपको MARKET CAP देखना होता है जब भी आप कोई कॉइन खरीदोगे, MARKET CAP और ये सर्कुलेटिंग सप्लाई, ये दो चीज़ें हमेशा देखो। अब इनको देख के आप अंदाज़ा कैसे लगा सकते हो? मैं कैसे लगा देता था अंदाज़ा कि भाई ये कॉइन ज़्यादा है, ये कॉइन नहीं। मान लो कि आपका बिटकॉइन चल रहा है, बिटकॉइन का MARKET CAP है 371 बिलियन, और कोई कॉइन है, मान लो कोई भी कॉइन अभी जो रैली कर गया हो अचानक से, शिबा इनू को ले लो, शिबा इनू कॉइन है, लोग कहते हैं कि इसकी वैल्यू $1 चली जाएगी। अब आपको समझ में आ रहा होगा क्यों शिबा इनू $1 नहीं जा सकता इस सप्लाई से। क्यों? देखो टोटल सप्लाई इसकी कितनी है, 549 बिलियन, ठीक, 549 बिलियन है, और उसको हम मल्टीप्लाई करें $1 से, मान लो अभी नहीं गई है लेकिन $1 से मल्टीप्लाई करें तो ये 549 बिलियन हो जाएगा। 549 बिलियन होने का मतलब क्या है, 371 बिलियन तो खाली बिटकॉइन का ही मार्केट है। तो क्या आप ये कह रहे हो कि कल का आया कोई मीम प्रोजेक्ट शिबा इनू जैसा बिटकॉइन को हरा के उससे ज़्यादा टॉप पे पहुंच जाएगा? समझ आई बात? क्यों मैं शिबा के खिलाफ था, उसके कॉन्सेप्ट के खिलाफ था। अब आपको समझ में आया? टोटल जब आप मल्टीप्लाई करोगे शिबा की सप्लाई को इतनी ज़्यादा, उससे $1 या 1 रुपये ला के भी, तो उसका पूरा टोटल जो MARKET CAP है ये वाला 4 बिलियन जो कि सिर्फ है, ये पहुंच जाएगा बहुत ज़्यादा आगे, यानी 500 बिलियन से ज़्यादा। और क्या ऐसा पॉसिबल आपको लगता है कि शिबा इनू ऐसा कॉइन जिसका कोई काम नहीं, जिसको सिर्फ मीम के लिए बनाया गया, हंसी मजाक के लिए, वो ऐसे कॉइन को हरा देगा जिसने सारे कॉइनों को जन्म दिया, बिटकॉइन को? तो ऐसा नहीं है। और अगर आप ऐसा सोचते थे अब तक तो अपनी सोच बदल लो, क्योंकि आपका क्रिप्टो में रहना मुश्किल हो जाएगा अगर आप ऐसी सोच के साथ रहते हो। तो जब भी आप कोई कॉइन लेते हो उसके MARKET CAP को लेके उसके प्राइस का अंदाज़ा लगाना बहुत आसान हो जाता है जब आपको ये चीज़ समझ आती है। अब जैसे मैं आपको एक अंदाज़ा देता हूँ, जैसे चेनलिंक कॉइन है, चेनलिंक कॉइन की टोटल सप्लाई 467 मिलियन सर्कुलेट कर रही है अभी, तो मैक्स भले 1 बिलियन हो लेकिन अभी 467 मिलियन है। 467 मिलियन के हिसाब से मैं अपने मन में जब भी इसको देखता हूँ, टोटल मन में एक चीज़ करता हूँ, क्या करता हूँ, इसको मल्टीप्लाई करने की कोशिश करता हूँ 6 से। जब इसको मल्टीप्लाई करता हूँ एक MARKET CAP मुझे दिखता है जो कि दिखता है 2 से 3 बिलियन का। मैं सोचता हूँ कि 2 से 3 बिलियन और फिर देखता हूँ कि क्या चेनलिंक काम कर रहा है। अब चेनलिंक जो काम कर रहा है बहुत सॉलिड कर रहा है, क्योंकि चेनलिंक के कनेक्शन गूगल तक हैं, चेनलिंक के एडवाइजरी बोर्ड में गूगल के ex-CEO हैं, चेनलिंक के जो पूरी डेवलपर टीम है उसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज का नाम है, चाहे आप अमेजॉन ले लो, चाहे बुगाटी ले लो, कोई भी कंपनी, BMW वगैरह जितनी है, बड़ी बड़ी कंपनीज को इनडायरेक्टली डायरेक्टली चेनलिंक काम कर रहा है। ठीक, अब आपने ये खबर सुनी थी चेनलिंक को लेकर, फिर आपने देखा चेनलिंक का MARKET CAP खाली 3 बिलियन है, जबकि टोटल मैक्सिमम जो MARKET CAP है वो बिटकॉइन का ही है, क्योंकि वो राजा है उसका रहता है। तो इससे अंदाज़ा लगाया करो 371 बिलियन इसका चल रहा है और चेनलिंक का चल रहा है कितना चल रहा है आपका, चेनलिंक का मैंने आपको दिखाया यहाँ पर लगभग चल रहा है 3 बिलियन। तो आप इससे अंदाज़ा लगाओ कि अगर चेनलिंक मैक्सिमम भी जाएगा तो बिटकॉइन के जितना तो जाएगा नहीं 371, तो ये मैक्सिमम कितना चला जाएगा, मान लो यहाँ से 10 बिलियन चला जाए, क्योंकि जनरली टॉप 10 में जो कॉइन है, आप इनको देखो, टॉप 10 में जो कॉइन है उनका कितना है, 7 बिलियन, 11 बिलियन, 15 बिलियन, 17 बिलियन इतना है। तो आप चेनलिंक का भी एक अंदाज़ा लगाओगे कि भैया हाँ चेनलिंक अगर 3 बिलियन अभी है तो चेनलिंक यहाँ से अगर 10 बिलियन जाता है 3 से तो ये 3 गुना हो जाएगा। तो आपको इससे पता चल गया कि चेनलिंक का एक टारगेट मन में हो गया 6 × 3 यानी $18 चेनलिंक फ्यूचर में जाएगा। ईजिली बता रहा हूँ, ईजिली। अब क्यों मैं ईजिली बोल रहा हूँ, ईजिली क्यों बोला मैंने कि 18 जाएगा, इससे ज़्यादा भी जा सकता है, क्यों? क्योंकि देखो अभी सिर्फ चल रहा है ना बिटकॉइन का 371, मान लो बिटकॉइन में भी पैसा आएगा फ्यूचर में, सारे कॉइनों में आएगा, तो जो टॉप के कॉइन होंगे उनका भी बढ़ जाएगा। अब टॉप के कॉइनों में बढ़ जाएगा तो चेनलिंक जैसा सॉलिड प्रोजेक्ट भी जब टॉप में आएगा तो उसका भी 10 बिलियन नहीं, 20 बिलियन नहीं, 30 बिलियन होना डिजर्व करता है। तो यहाँ से अगर मान लो एक ऐसा फ्यूचर आता है जिसमें चेनलिंक जो टॉप 10 COINS हैं वो 60 बिलियन लेके बैठे हैं, तो 3 बिलियन से 60 बिलियन जाने के लिए कितना चाहिए होगा हमें, अंदाज़ा लगाओ, 20x चाहिए होगा। 20x यानी 6 से मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा ये कितना हो जाएगा, 20, $120 पहुंच जाएगा चेनलिंक। समझ में आई अब बात? अब आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि किसी भी कॉइन को कैसे लेना है और कैसे अंदाज़ा लगाना है कि वो कितना जा सकता है। हमेशा एक चीज़ याद रखना, बिटकॉइन का जो MARKET CAP टोटल है फिलहाल के लिए वो एक ऐसा अंदाजे के लिए काम करता है कि मैक्सिमम इतना ही जा सकता है, इतना भी नहीं जाता, वैसे तो इथेरियम ही नहीं जा पाता है, लेकिन आप इससे एक इसका आप मान सकते हो कि 10% भी ले लो, 371 है तो 30 बिलियन MARKET CAP मैक्सिमम मांग लिया करो किसी प्रोजेक्ट का। जब लूना भागा था तो इतना ही भागा था। अब इस कॉन्सेप्ट को समझाने में मैंने इतना टाइम क्यों दे दिया इस कोर्स में, वो इसीलिए क्योंकि इसी में सबसे बड़ी गलती सब लोग करते हैं। फिर मेरे पास आते हैं कि भाई ये फालतू फ्लोकी इनू और ये मुन्ना इनू, चुन्नी इनू, गुड्डू इनू, मुन्ना इनू, पता नहीं क्या क्या है। ऐसे COINS जो हैं उनका जो MARKET CAP क्या भाई एक दिन 1 बिलियन $1 चला जाएगा, नहीं जाएगा, $1 प्राइस जाएगा, क्योंकि MARKET CAP उसके हिसाब से बिटकॉइन से ज़्यादा हो जाएगा। और फिर अगर आप ऐसा कहते हो तो आपको मतलब ये है कि क्या आपका जो चिंदी कॉइन है, आपका जो फ्लोकी इनू या मुन्ना इनू गुड्डू इनू, वो क्या बिटकॉइन को हरा देगा? अगर आपको इतना विश्वास है तो फिर ठीक है, $1 चला जाएगा। बहरहाल मैं जो है रियलिस्टिक चीज़ों पे बात करता हूँ, इसीलिए मैं आपसे ये बात बोल रहा हूँ। अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जो कि है TRADING में कैसे क्रिप्टो को ट्रेड किया जाता है। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया कि TRADING व्यू क्या है। TRADING व्यू जिन लोगों को नहीं पता है उन लोग को बता देता हूँ। tradingview.com एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर आप जाकर आप TRADING स्टार्ट कर सकते हो अकाउंट बना के। यहाँ पर TRADING नहीं होती है, यहाँ पर आपको चार्ट मिलते हैं। चार्ट यानी कि प्राइस कितना चल रहा है कितना नहीं चल रहा है वो आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे आपको बिटकॉइन का चार्ट देखना हो, यहाँ बिटकॉइन पर क्लिक करो साइड में, ऐसा करके एक चार्ट खुल जाएगा। ठीक, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपसे एक और चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने ट्विटर पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ ट्विटर को फॉलो कर लो। वहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें डालता हूँ आप लोगों के साथ, और मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि अगर मेरे जो ये हार्डवर्क है उसका एक रिजल्ट आपको ट्विटर पे देखने को मिले मुझे अगर। और साथ ही साथ आप चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर आपने नहीं किया है। अब चलते हैं हम डायरेक्टली TRADING व्यू के अंदर। तो TRADING व्यू में जब आप बिटकॉइन का चार्ट खोलते हो, यहाँ पर सर्च कर सकते हो, सिंबल सर्च करके लिख के आएगा। उसके नीचे आप सभी का सर्च कर सकते हो। स्टॉक चाहे तो आप यहाँ स्टॉक दिया है, यहाँ फ्यूचर्स दिया है, यहाँ फॉरेक्स दिया है, यहाँ इन सबको जानने की कोई ज़रूरत नहीं। स्टॉक का समझ लो ये शेयर मार्केट होती है और क्रिप्टो की मार्केट के लिए यहाँ पर दिए होते हैं COINS. तो यहाँ पर सबसे पहले बिटकॉइन USDT लिख के आ रहा है, BTC USDT, इस पर क्लिक करो। अब BTC USDT क्यों लिख के आया है मैं बताता हूँ, सब समझाऊंगा मैं, कुछ भी नहीं छोड़ूंगा। तीसरे नंबर पे यहाँ आओ, कॉइन MARKET CAP में क्या दिख रहा है, टेदर USDT। Tether USDT आखिर क्या है, इसका 99 सेंट्स चल रहा है प्राइस। तो एक बात बता दूं कि मान लो पूरी दुनिया में इस समय क्या चल रहा है, $1 चलता है, हमारे वहाँ 1 रुपये चलता है, जो मिनिमम जो करेंसी चलती है जब हम ट्रेड करते हैं, कुछ भी खरीदते हैं बेचते हैं। तो $1 की वैल्यू को इस कंपनी ने बनाने की एक ठानी, उन्होंने ये ठाना कि हम एक ऐसा कॉइन बनाएं जिसका प्राइस हमेशा $1 ही रहे। अब उन्होंने कुछ मैथ लगाई, कुछ ऐसे फंक्शन लगाए कि उनके कॉइन की सप्लाई घटती बढ़ती जाएगी और उस हिसाब से उनके कॉइन का प्राइस हमेशा $1 के आसपास रहेगा। ये यहाँ पे 99 सेंट दिखा रहा है, बट इसका कोशिश ये रहती कि ये $1 रहे। तो ऐसे कॉइन जिनकी कोशिश ये होती है कि वो $1 बने रहें, कोशिश मैं बोल रहा हूँ, इन चीज़ों पर ध्यान देना, मैंने कोशिश बोला है, ये नहीं कि हमेशा बने रहें। $1 जिनका बनने की कोशिश होती है उनको हम कहते हैं स्टेबल कॉइन, यानी वो स्टेबल रहते हैं एक ही प्राइस पे। तो एक प्राइस के आसपास स्टेबल रहे वो उन कॉइनों को हम स्टेबल कॉइन कहते हैं। और अभी के लिए जो सबसे बड़ा MARKET CAP वाला, यानी देखो 68 बिलियन डॉलर के MARKET CAP का जो स्टेबल कॉइन है वो है USDT। अब इसकी ज़रूरत क्या है, जनरली जब आप पैसा डालते हो क्रिप्टो में तो आपका पैसे से आप पहले इनको खरीदते हो USDT को, ताकि इनसे आप बाकी चीज़ों को खरीद सको। क्योंकि आपका पैसा होता है INR यानी रुपीज़ में या फिर डॉलर में, उसको आपको COINS में कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि TRADING जो होती है वो कॉइनों के बीच में होती है, आपके रुपए और कॉइन के बीच में नहीं।
तो आपको पहले ये कॉइन खरीदना होगा, स्टेबल कॉइन कोई, और उस स्टेबल कॉइन से आप जाके बिटकॉइन खरीद सकते हो। तो BTC को जब आप खरीदते हो, यहाँ पर चार्ट देखते हो BTC USDT जब आप देखते हो तो BTC USDT अक्सर लिख के आता है। इसका मतलब ये होता है बिटकॉइन को आप USDT देकर कितने रेट में खरीद सकते हो, कितने USDT लगेंगे एक बिटकॉइन को खरीदने में। तो ये है वो चार्ट उस चीज़ का। अब इस चार्ट में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें, लाल और हरी डंडियाँ भी दिख रही हैं। डंडियों का मतलब क्या होता है, यानी स्टिक्स का मतलब क्या होता है, तो let me show you. सबसे पहले ग्रीन जो डंडी होती है वो प्राइस के उठने का अंदाज़ा बताती है कि प्राइस उठ रहा है, और लाल जो है वो सिंपली गिरने का बताती है, ये तो आपको पता होगा। अब नीचे ये जो लाइनें बन के आ रही हैं, ऊपर तो ये प्राइस बन के आ रहा है, ये जो ऊपर प्राइस बन के आ रहा है, ठीक, और ये जो ऊपर बन रहा है ये प्राइस है हमारा, ठीक, और इसको मैं आपसे ड्रॉ करके बताऊंगा। तो ये हमारा ऊपर प्राइस चल रहा है, लेकिन नीचे ये जो ड्रॉ हो रहा है, ये जो नीचे लाइनें बनी इनको क्या कहते हैं, ये है हमारा वॉल्यूम, ठीक, इसको हम कहते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? वॉल्यूम का मतलब होता है कि आप यहाँ पर कितना दुनिया में ट्रेड हो रहा है, क्रिप्टो इधर से उधर हाथों को एक्सचेंज कर रहा है, मतलब एक हाथ से दूसरे हाथ जा रहा है, मतलब एक दिन में कितनी खरीद फरोख्त हो रही है पूरे बिटकॉइन की पूरी दुनिया में, चाहे वो बेचा जा रहा हो चाहे वो खरीदा जा रहा हो। तो जिस दिन वॉल्यूम ज़्यादा होती है, यानी जिस दिन खरीद फरोख्त ज़्यादा हुई, उस दिन आप देख सकते हो कुछ ना कुछ बड़ा मूव आता है, या तो मार्केट बहुत उठती है या मार्केट बहुत गिरती है। जैसे इस समय आप देखो, मैंने आपको TRADING का एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता दी छोटी सी बात में। यहाँ मार्केट बहुत भयंकर गिरी थी और इस एक डंडी में बहुत ज़्यादा मार्केट गिरी थी। तो अब नीचे देखो ये वाली डंडी वॉल्यूम भी बहुत ज़्यादा उठी थी, मतलब उस दिन बहुत ज़्यादा बेचा गया था या उस दिन बहुत ज़्यादा खरीदा गया था। उसी तरह जब यहाँ पर खरीदा जा रहा था तो ग्रीन डंडी थोड़ी बड़ी आई जनरली से, ठीक। तो इसी तरह से चीज़ें काम करती हैं और यही मैं आपको बताना चाह रहा था। तो अभी फ़िलहाल प्राइस जब उठता है तो ग्रीन दिखता है, जब गिरता है तो रेड दिखता है। मार्केट का एक उसूल है कि मार्केट ना ही कभी सीधा उठती है ना ही कभी सीधा गिरती है, यानी जब भी ये उठ रही होगी तो बीच में लाल देती हुई जाएगी, जब भी ये गिर रही होगी तो बीच में हरा देती हुई जाएगी। जैसे आप देख सकते हो कि जब ये उठ रही थी तो इसमें ये हरा हरा लाल लाल बन के आ रहा है बीच में, ठीक। जब ये गिरती है तो भी यहाँ पर हरा वाला बन के आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है मार्केट में कोई कभी बेच रहा है कोई कभी खरीद रहा है। तो ये आपको पता चल गया चार्ट को देख के हम कैसे खरीद सकते हैं। अब इसमें एक चीज़ होती है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, लेकिन उसको बताने से पहले मैं आपको कुछ और भी बताना चाहूँगा। सबसे पहले आप ट्विटर पर अगर फॉलो नहीं किए हो तो मेक श्योर करिए कि ट्विटर पर आप फॉलो कर लें। इससे पहले कि हम TRADING करना सीखें उससे पहले हमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जाननी होगी कि TRADING आखिर होगी कहाँ पर। मैंने आपको ये तो बता दिया कि इस तरह का कुछ दिखता है चार्ट, पर कहाँ दिखेगा, खरीदेंगे और बेचेंगे कहाँ, यहाँ पर तो चार्ट दिख रहा है। तो खरीदने बेचने के लिए हम आपको लेके चलते हैं coinmarketcap.com पर। यहाँ पर ऊपर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। यहाँ पर आपको CRYPTOCURRENCIES दिख रहा है, इनको आप देख सकते हो किस हिसाब से देखना है। वहीं बगल में आपको एक्सचेंजेस लिखा दिखेगा, एक्सचेंजेस के ऊपर क्लिक करो। एक्सचेंज मतलब वो जगह जहाँ पर आप एक्सचेंज करोगे अपने बिटकॉइन को USDT से, या फिर USDT को बिटकॉइन से। तो एक्सचेंजेस का मतलब ये है वही ऐप, वही वेबसाइट जहां पर आप जाके खरीद बेच सकते हो बिटकॉइन को। तो ये देखिए सबसे नंबर 1 पे BINANCE आ रहा है आपके सामने, ठीक। सेकंड पे आ रहा है FTX नाम का, तीसरे पे कॉइनबेस आ रहा है, चौथे पे क्रैकन आ रहा है। तो नंबर 1 पे जो BINANCE है, ये जो दुनिया में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जिसकी होती है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा खरीद फरोख्त होती है, तो BINANCE ऐप को मैं भी सजेस्ट करता हूँ, ठीक। मैं खुद बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ BINANCE को, लगभग हर काम के लिए मैं BINANCE ही यूज़ करता हूँ। तो BINANCE पर ये देखो इस तरह का होगा, binance.com पर जाओगे, वहाँ पर आपको क्या करना है, अकाउंट क्रिएट कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन की लिंक से ही जाकर Signup करना, ठीक। तो आप वहाँ पर जाओगे, आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हो अगर आप चाहो तो, और उस तरह से आप क्या होगा, यहाँ पर मैं लॉग आउट कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि सिंपल क्या होता है। जैसे ये आपका अकाउंट है, आपको इस तरह का पेज दिखेगा, लॉगिन और रजिस्टर का आएगा। यहाँ पर आपको ईमेल या फ़ोन नंबर डालना है, गेट स्टार्टेड भी करना है अगर आपको ये टफ लगता है, वरना मैंने अपने चैनल पर ये एक वीडियो बना के रखी है जो कि आपको ट्रेलर में मिल जाएगी, कंप्लीट BINANCE ट्यूटोरियल, ठीक। इस ट्यूटोरियल में देखो मैंने BINANCE के सेटअप बताया है, किस तरह से खरीदना है, किस तरह से नहीं खरीदना है, सब बता के रखा है, ठीक। आपको सिंपली सब कुछ मिलेगा चैनल पे। और ये BINANCE है। अब इंडिया में आपको खरीदना है, आपको दिक्कतें नहीं चाहिए तो जनरली जो लोग खरीदते हैं वो वज़ीरएक्स करते हैं। मेरा पहला जो एक्सपीरियंस था वो वज़ीरएक्स के साथ था, इसीलिए मैं उसी के बारे में ज़्यादा जानता हूँ, बाकियों को मैंने यूज़ नहीं किया। एक और कॉइन है जिसके बारे कोई ऐप है जिसको बात बहुत होती है, वो है CoinDCX। तो CoinDCX को भी आप चाहो तो Signup कर सकते हो, ठीक। इसकी लिंक मेरे पास नहीं है तो आप जाके अपने आप से कर लेना प्ले स्टोर या कहीं भी। वज़ीरएक्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, कर सकते हो Signup. तो BINANCE एक ऐसा एक्सचेंज है जहां पर आप ट्रेड कर सकते हो ईजिली जाके। आपको अकाउंट बनाना है, उसके अंदर लॉगिन कर लेना है और उसके अंदर पैसा कैसे भेजना है सब आपको वीडियो में बता के रखा है। तो अब तक जो मैंने आपको बताया उसके हिसाब से आप इतना नॉलेजेबल ऑलरेडी बन गए हो कि आप बहुत लोगों से ऊपर उठ गए हो, ठीक, क्रिप्टो में नए आने वाले लोगों से। अब मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा TRADING कैसे होती है और सिंपल बेसिक्स इसके बता दूंगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक। वरना ये तो बहुत बड़ी फील्ड है जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पर मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले support and resistance. Support and resistance का मतलब ये होता है, सपोर्ट वो जगह जो चीज़ जो रोक के रखती है, ठीक, सपोर्ट देती है, सिंपल सी बात है। सपोर्ट वो चीज़ जो रोक के रखती है, आपको सपोर्ट देती है, अच्छा खासा गिरने से बचाती है, ठीक। तो सपोर्ट वो चीज़ होती है। और रेजिस्टेंस क्या होती है, वो चीज़ जो आपको रोकती है, ठीक। तो आप सिंपल से अंदाज़ा लगा सकते हो TRADING में उसका क्या मतलब है। TRADING का मतलब ये है जब प्राइस बहुत तेज़ी से गिर रहा हो और कहीं पे आके रुक जाए तो वो एक सपोर्ट बन जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखो, इस एक जगह पर मैं ड्राइंग टूल लूँ और यहाँ पर देखो प्राइस उठा, पीले में मैं दिखा रहा हूँ फिलहाल, प्राइस उठा और यहाँ से गिरना शुरू हो गया, गिरा। अब देखो यहाँ इस जगह पर, इंपॉर्टेंट जगह पर आकर प्राइस रुक गया, फिर उठ गया, फिर गिरा और फिर इसी जगह पर आकर रुक गया और फिर उठा हल्का सा, ठीक। बाद में बगैर गिर गया वो अलग बात है, पर दो बार इस जगह रुका ना, जब यहाँ पर रुका तो वो एक इम्पॉर्टेंट जगह बन गई, एक ऐसी जगह TRADING में बन जाती है जहाँ पर चीज़ें रुकती हैं। तो बाइंग एंड सेलिंग का एक पहला जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि यहाँ पर आप बाय कर सकते हो, क्योंकि चांसेस होते हैं यहाँ से प्राइस फिर से उठ जाए। जैसे यहाँ पर उठा था पिछली बार, तो अगली बार लोगों ने यहाँ पर इसको फिर ख़रीदा होगा और यहाँ उठने पे बेचा होगा। तो इस तरीके से TRADING में काम होता है। इसको हम क्या कहते हैं, नीचे जो रोकता है उसको हम कहते हैं सपोर्ट। लेकिन अगर यही सेम चीज़ ऊपर हो जाए तो हम उसे कहते हैं रेजिस्टेंस। ये देखो, मान लो ये एक पूरे एरिया को रेजिस्टेंस, जहाँ पर जाके प्राइस एक बार गया, फिर ऊपर नहीं जा पाया, लड़के नीचे आ गया, फिर ये ऊपर कोशिश किया, फिर लड़के नीचे आ गया, तो ये इसे हम कहते हैं रेजिस्टेंस। तो ये सिंपल सी चीज़ है जो आपको समझ में आनी चाहिए, सपोर्ट और रेजिस्टेंस आखिर होते क्या हैं। तो अब अगर मैं यहाँ पर इसको देखकर मान लो एक छोटे टाइम फ्रेम में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाऊँ तो आपको देखने में मिल जाएंगे बहुत सारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो मान लो कि मैं इस एक एरिया में एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाना चाहता हूँ और मान लो मुझे नहीं पता प्राइस आगे कहाँ जाएगा, ठीक। लेकिन मैंने देखा कि प्राइस इस जगह पर जब आया था उठते हुए यहाँ पर, और ये गिरा यहाँ पर धड़ाम से, तो उठ गया प्राइस, तो मतलब ये एक जगह कुछ इंपॉर्टेंट रही होगी। तो मैंने क्या किया, इसी जगह का फिर से वेट किया, प्राइस गया, महीनों लग गए मुझे, प्राइस फिर से इस जगह आया और देखोगे कि इस एरिया में हमको थोड़ी बहुत उछाल देखने को मिली। इतनी उछाल मेरे लिए काफ़ी थी। देखो फिर यहाँ पर प्राइस ने इसको रोकने की कोशिश की थी और इसी जगह पर आप देखोगे कि थोड़ा सा नीचे हम गए। अगर हम पूरा ओवरऑल ले तो आप देखो ये पूरा एक एरिया हम ले सकते हैं जिस पर हम खरीदते हैं अगर, तो उसके बाद हमारा बहुत मुनाफा होता क्योंकि प्राइस उसके बाद उठता ही चला गया यहाँ तक, ठीक। तो ये एक हमारा सपोर्ट एरिया है। तो इससे आपको कॉन्सेप्ट में ये पता चल जाएगा, आप इन्वेस्ट कर सकते हो कि भैया हाँ कहाँ खरीदना है, कहाँ पे बेचना है। जब आपको लगे कि ये जगह रेजिस्टेंस है, पिछली बार आके लुढ़का है, तो अगली बार में लोगों ने बेच दिया होगा यहाँ पर अपना बिटकॉइन या फिर क्रिप्टो, और इस वजह से क्या हुआ कि प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिरा। लोगों को पता था ये एक रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पर अगली बार लोगों ने बेचा, ठीक। तो यहाँ पर बिटकॉइन लड़ता है और गिर जाता है नीचे। तो ये कॉन्सेप्ट है सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। सपोर्ट नीचे होता है और रेजिस्टेंस ऊपर की ओर रोकता है, ठीक। तो ये एक पहली चीज़ आपको पता चल गई। अब दूसरी चीज़, ये एक तरह से ये क्या होती है कैंडल, ये जो एक ग्रीन ग्रीन और रेड बन के आ रही है, एक कैंडल का मतलब समझा देता हूँ। एक कैंडल का मतलब ये होता है, इसमें डंडियाँ पतली पतली क्यों निकली हुई हैं ये बता देता हूँ। पहले वॉल्यूम को बंद कर देता हूँ। यहाँ पर आप किसी भी एक कैंडल को ले लो, ये एक लाल कैंडल है, ठीक। इस कैंडल में कई चीज़ें आपको पता चल रही हैं। सबसे पहले कैंडल शुरुआत, यानी ये डेली का चार्ट है, यहाँ से आप चार्ट चेंज कर सकते हो टाइम, और यहाँ पर मिनट लगा सकते हो, आपको कितने मिनट का देखना है। एक कैंडल जो होगी वो उतने मिनट की, उतने घंटे की या फिर उतने दिन की बनेगी। जैसे मैं 4 घंटे चुनूँ तो एक कैंडल जो मुझे दिखेगी यहाँ कहीं पर वो 4 घंटे की देखने को मिलेगी। ये देखो नीचे चला गया था, तो इसको जूम करूँगा जब मैं, तो हर एक कैंडल जो है वो हमारी 4 घंटे के ड्यूरेशन को बताती है। नीचे टाइम चेक कर सकते हो, ये 12 बजे से है और ये 16 बजे से है, तो 4 घंटा हुआ ना बीच में। तो ये देखो, ये जो कैंडल है ये हमें बताती है कुछ ना कुछ। तो इस 4 घंटे में क्या क्या वो बताता हूँ। 4 घंटे की शुरुआत हुई इस जगह से, यानी प्राइस था 30,427 पे इस जगह पर। और प्राइस की जब इस 4 घंटे ख़त्म हो रहे थे 16 बजे, तो प्राइस की ख़त्म जो हुआ वो इस जगह पे हुआ, यानी 29,177 पे। तो ये ओपनिंग प्राइस होता है, ये क्लोजिंग प्राइस होता है। एक कैंडल का मतलब ये होता है, ठीक। अब आपको कुछ दिखाता हूँ कि कुछ कैंडल में आपको ये दिख रही होंगी डंडियाँ, ये पतली पतली डंडियाँ मैं इनको कहता हूँ सिंपल समझाने के लिए। देखो इस कैंडल में क्या हुआ कि आपको बहुत चीज़ें दिख रही हैं। पहली चीज़ क्या है, ये जो एक लाइन बनी हुई है पतली सी, वो क्या है, let me show you. इसका मतलब क्या हो सकता है, ये जो लाइन बनी हुई, अरे यार ड्रॉ नहीं हो रहा है तो कैसे बताऊँ मैं आपको, यहाँ से देख के बता देता हूँ पाथ फाइंडर से। तो ये जो लाइन आपको दिख रही है, ये एक लाइन क्या है, ज़रा let me show you by selecting the arrow and ये, हाँ, तो ये जो पतली सी आपको लाइन दिख रही है, इसका मतलब क्या होता है, इस लाइन का मतलब ये है कि प्राइस जब ये 4 घंटे चल रहे थे तो 4 घंटे के दौरान मान लो दूसरे घंटे के दौरान ही प्राइस इतनी ज़ोर उछाल मारा और प्राइस यहाँ तक चला गया 30,782 तक, लेकिन वहाँ पे होल्ड नहीं किया, मतलब प्राइस वहाँ से नीचे आ गया और जब 4 घंटे ख़त्म होने वाले थे प्राइस फाइनली यहाँ पे बंद हुआ 30,175 पे, ठीक। तो कहने का मतलब ये है कि प्राइस बीच में जितनी उछाल मार रहा था वो देखने को मिल जाता है, इससे पता चल जाता है। यहाँ तक गया था प्राइस 30,700 800 तक, लेकिन प्राइस उतना नहीं हुआ। देखो ओपनिंग हुई इस जगह पे जहाँ पे नॉर्मल ओपनिंग होती है, ठीक इस तरह से, पर जो जहाँ पे डंडी जाती है ना वो उस दौरान के बीच का हाईएस्ट और लोएस्ट होता है। जैसे इस कैंडल में आपकी डंडी कहाँ तक गई, नीचे गई, और ये देखो इस जगह तक डंडी गई, यानी 29,831, लेकिन ऊपर उठ गया, क्लोजिंग होनी थी वो ऊपर हुई और इस जगह पर क्लोज हुई 30,200। कहने का मतलब ये है ग्रीन जो कैंडल होती हैं उनकी ओपनिंग कहाँ पर होती है, नीचे होती है, जैसे यहाँ कहीं पर, और क्लोजिंग ऊपर ले जाकर होती है। जैसे आपके सामने एक ग्रीन कैंडल ये दिख रही है सामने, ये ग्रीन कैंडल है, ठीक। इसको समझाते हैं बहुत अच्छी तरीके से। ये ग्रीन कैंडल है, इस ग्रीन कैंडल में ये ओपनिंग थी 30,394, ये हाईएस्ट था उसका 30,541 उस दौरान गया था सबसे हाईएस्ट, और फिर टाइम आते आते नीचे यहाँ पर भी गया ये 29,350 तक। लेकिन जब क्लोजिंग का टाइम आया, जब 4 घंटे क्लोज हुए तो प्राइस यहाँ पे क्लोज हुआ ऊपर 29,492 पे। तो ओपनिंग ये थी 30,300 और क्लोजिंग ये थी 29,400, लेकिन उस दौरान बीच में हाईएस्ट यहाँ तक चला गया था 30,500 तक और लोएस्ट गया था 29,345 तक। तो ये होता है एक कैंडल का मतलब, और ये आपको हमेशा पता होना चाहिए क्या है। आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट पता चल गया, बस इतनी चीज़ें बहुत काफ़ी हैं ट्रेड करने के लिए। आपको ये तो पता चल गया कहाँ पर बेचना है कहाँ पर नहीं, कहाँ पर नहीं खरीदना है, कहाँ पर बेचना है। तो बेसिकली एक और चीज़ है जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। एक सिंपल सी चीज़ होती है जिसको कहते हैं हम RSI, relative strength index. Relative strength index एक तरह का बताता है हमें पिछले 14 कैंडल्स का ताकत बताता है कि कितनी पावर है कितनी नहीं है। तो ये ऊपर रहता है या तो नीचे रहता है, तो बीच में इसकी वैल्यू 0 से 100 के बीच में होती है। जब ये 100 पहुंच जाए तो ये बताता है कि प्राइस जो है कॉइन का वो बहुत ज़्यादा खरीदा जा चुका है, मतलब अब बेचने का टाइम आ गया है। और जब ये बहुत ज़्यादा नीचे आ जाता है तो इसका मतलब है कब खरीदने का टाइम हो गया है। तो आप देखोगे ना, अगर आप वीकली में इस चार्ट को लगा दो, एक वीक की एक कैंडल है, तो आप देखोगे सबसे नीचे चल रहा है। इसका मतलब हिस्टोरिकली यही खरीदने का टाइम है बिटकॉइन को। देखो यहाँ पर भी जब ये नीचे चल रहा था उसके बाद बिटकॉइन कितना ज़्यादा ऊपर उठा था, यहाँ पर भी नीचे गया था उसके बाद बिटकॉइन उठा था, ठीक 16,000 तक। फिर आप देखोगे अभी फिर हम नीचे आ गए तो ये खरीदने का टाइम है। तो इस तरह से आप RSI से भी मदद ले सकते हो। तो ये आपको TRADING का एक चैप्टर हो गया जिसमें आपको बेसिक TRADING पता चल गई। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर की ओर। तो अब तक हमने क्रिप्टो में TRADING के बारे में जाना, अब हम जानेंगे क्रिप्टो में एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के बारे में जिसमें आपको थोड़ा डिटेल में लेके जाना चाहता हूँ। उससे पहले अगर आपने Twitter पे फॉलो नहीं किया है या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इसके बदले सिर्फ इतना ऐसा चाहिए। सबसे पहले आपको क्या जानना चाहिए, CRYPTOCURRECY वॉलेट्स क्या होती हैं, वॉलेट्स का मतलब क्या होता है। जैसे आपके पास एक पर्स होती है वैसे ही वॉलेट भी होती है, उसको वॉलेट कहते हैं। लेकिन डिजिटल वही चीज़ हो जाए, यानी आपके मोबाइल में एक पर्स हो आपके पास जिसके पास आप COINS रख सकते हो, बिटकॉइन, क्रिप्टो कुछ भी, उसको हम कहते हैं वॉलेट्स, डिजिटल वॉलेट इनको कहते हैं। ज़्यादातर इनको डीप में बताएं तो Web3 wallet कहा जाता है। ऐसी वॉलेट्स में नंबर 1 पे जो आती है वो है मेटामास्क। आखिर मेटामास्क क्या करती है उसे जानने से पहले हम जानते हैं बिटकॉइन किस तरह से वर्क करता था। मान लो कि आपके पास आपको किसी को ईमेल भेजना है, ठीक। अब आपको जब ईमेल भेजना होता है तो हर किसी को आप अपना ईमेल बता के रखते हो जिसमें आपको कोई डर नहीं है। जैसे आपका ईमेल है 1234@gmail.com, तो ये आप हर किसी को बांट सकते हो, ईजिली बांट सकते हो ताकि वो आपको ईमेल भेज सकें, ठीक, सिंपल सी बात है। लेकिन उस ईमेल में अंदर आया क्या, वो सिर्फ चीज़ सिर्फ कौन चेक कर सकता है, आप चेक कर सकते हो, क्योंकि उस ईमेल का पासवर्ड आपके पास है, आप ही उसको ओपन कर सकते हो। तो एक चीज़ समझो, जो आप ईमेल का एड्रेस देते हो दूसरों को वो पब्लिक एड्रेस है, यानी वो आपको सबको दिखाना है। लेकिन जो ईमेल को ओपन करने का जो की है, जो पासवर्ड है, वो आपका प्राइवेट एड्रेस है जिसको आप डाल के खोलते हो उस रास्ते को, ठीक है, ताकि आप देख सको कि ईमेल कौन सी आई। तो पब्लिक एड्रेस और प्राइवेट एड्रेस जो मैं बता रहा हूँ वही सेम कॉन्सेप्ट क्रिप्टो में चलता है। मतलब आप कॉइन, आपके पास जब भी आप कोई कॉइन लेते हो तो आपके पास दो एड्रेस आते हैं। दो एड्रेस का मतलब ये, एक वो एड्रेस जो पब्लिक होता है यानी सबको दिखा सकते हो ताकि आप उस पर क्रिप्टो ले सको दूसरों से। लेकिन एक एड्रेस एक ऐसा होता है जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स और कठिन होता है और उसे हम कहते हैं आपका पासवर्ड क्रिप्टो का, जिससे आप उन COINS को आप खरीद भी सकते हो, उनको किसी और को भेज सकते हो।
जैसे आपको अगर ईमेल भेजना है तो भी आपको अपना पासवर्ड मालूम होना चाहिए, उसी तरह से क्रिप्टो आपको किसी को भेजने है तो आपको प्राइवेट की मालूम होनी चाहिए। क्रिप्टो की दुनिया में हम पब्लिक एड्रेस को पब्लिक की कहते हैं और प्राइवेट एड्रेस को प्राइवेट की कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा क्रिप्टो में दो चीज़ें होती हैं, हर क्रिप्टो में रहेगी ये, चाहे आपको बिटकॉइन भेजना हो, चाहे इथेरियम भेजना हो, चाहे आपको कोई भी कॉइन भेजना हो, जितने भी यहाँ लिस्टेड हैं सब में ये चीज़ होती है। क्या चीज़ होती है कि आप उनको भेज सकते हो, उनको खरीद सकते हो, उनमें एक पब्लिक एड्रेस होता है और एक होता है प्राइवेट एड्रेस। सिंपल सी बात है, समझ में आ गई होगी। Your public key is use to receive funds, it identifies your account on the network. Network पे बताता है कि आपका अकाउंट एग्जिस्ट करता है, आपका पता क्या है। लेकिन आप घर, जैसे आपके घर के एड्रेस सबको पता होता है, पर आपके घर की चाबी जो है वो सिर्फ आपके पास है। तो दो तरह के एड्रेस होते हैं। इसी तरह से आप ये एड्रेस सबको देते हो ताकि आपके घर पास कोई पहुंच सके, पर घर के अंदर ना पहुंच सके, उसके लिए आपके पास प्राइवेट की है। ठीक, तो ये चीज़ें हैं वो आप चेक करके अंदर लोगे, चाहे लेना हो ना लेना हो, भगा देना हो, दावत पे बुलाया हो और पैसे ना हो, तो ये चीज़ कर सकते हो। अब नेक्स्ट चीज़ के बारे में हम बात करते हैं वॉलेट्स। आखिर कौन सी वॉलेट्स हैं? तो वॉलेट्स क्रिप्टो की होती है मेटामास्क, ये आपके सामने मेटामास्क वॉलेट है जिस पर मैं ट्रस्ट करता हूँ, बहुत बड़ी वॉलेट है। तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हो, चाहो तो ब्रेव के लिए, चाहे क्रोम के लिए, चाहे अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लो, कहीं भी डाउनलोड कर लो, हर जगह ये अवेलेबल होती है। अब इस वॉलेट को कैसे दिखती है उसके लिए मैं आपको ज़रा अपनी खुद की वॉलेट खोल के दिखा देता हूँ कि कैसी दिखती है। ठीक, मान लो ये आपकी एक वॉलेट है, ठीक, ये आपकी वॉलेट होती है इस तरह की, कुछ इस तरह की आपकी वॉलेट होगी। और जब ये खुलती है तो आपके पास यहाँ बाय सेंड इस तरह का लिख के आता है। इसको ज़रा हम यहाँ से करके एक्सपैंड व्यू करेंगे तो ये पूरा खुल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर रहता है। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन दिख रहा है, बाय सेंड। तो जब आप बाय करते हो तो आपको यहाँ पर डिपॉजिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, directly deposit Ethereum. View account पे जाओगे तो ये आपका एड्रेस होता है जिसको आप कॉपी कर सकते हो और डायरेक्टली इसमें पैसे डाल सकते हो। ठीक, लेकिन आप जब सेंड पे क्लिक करते हो तो सेंड पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपसे एड्रेस मांगता है। अब एड्रेस ये कौन से मांगता है, जिस बंदे को आपको भेजना है उसका पब्लिक एड्रेस। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, जूम कर दूं अगर मैं तो यहाँ लिखा हुआ है पब्लिक एड्रेस, मतलब पब्लिक एड्रेस डालिए। भेजने के लिए आपको प्राइवेट की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन हाँ, अगर आपको किसी और को भेजना है, ठीक, अपने अपने वास्ते, तो आपको यहाँ पर अपना खुद का प्राइवेट एड्रेस ज़रूर मालूम होना चाहिए। यानी इसको खोलने के लिए, इस मेटामास्क को खोलने के लिए मुझे एक पासवर्ड की ज़रूरत थी जिसे मैंने डाला, ठीक, और ये खुल गया, तो वो मैं आपको नहीं बता सकता, इसी वजह से ये होता है। अब मैं आपको एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर लेकर चलता हूँ। जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है कॉइन वर्सेस टोकन का। अब देखिए यहाँ पर कॉइन MARKET CAP में बहुत सारे COINS हैं, बहुत सारे टोकन्स हैं। अब इन दोनों में मतलब क्या होता है, ये डिफरेंस सबको मालूम नहीं होता है जनरली, पर मैं आपको इसी कोर्स में सिखा दे रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है। बिटकॉइन, इथेरियम, ठीक, और BNB, ये एक ऐसे तीन कॉइन हैं जो COINS हैं। और बाकी चेन लिंक, ठीक, और चेन लिंक हो गया, ट्रॉन हो गया, चेन लिंक हो गया, यहाँ पर आप कोई भी देख लो, यूनिस्वैप देख लो, ठीक, चेन लिंक, यूनिस्वैप ऐसे कॉइन हैं जो कॉइन नहीं टोकन कहलाए जाएंगे बेस्ट। अब इनका एग्जाम्पल और इनके डिफरेंस बता देता हूँ क्या होता है। A coin work similar to a physical currency, it is used as a source of payment. Generally इसे पेमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। अब ऐसे समझा देता हूँ अपने सिंपल भाषा में जैसे समझाता हूँ मैं। कॉइन का मतलब ये है कि कोई भी एक ब्लॉकचेन होती है। ब्लॉकचेन का मतलब क्या है, जिस पर आप भेजते हो पैसे वो अपने खुद की कंपनी होती है। जैसे बिटकॉइन है मान लो, ठीक, बिटकॉइन का अपना खुद का कॉइन है बिटकॉइन जिसको हम कहते हैं, ठीक। इथेरियम का अपना खुद का कॉइन है इथेरियम, ठीक। वहीं पर BINANCE का अपना खुद का कॉइन है BNB, ठीक। लेकिन यहाँ पर चेनलिंक जो है, ठीक, वो कहाँ पर बना हुआ है? चेनलिंक की खुद की चेन नहीं है, यहाँ खुद की कोई वो नहीं है इनका यहाँ पर ब्लॉकचेन, यानी कोई इनका यहाँ पर क्रिप्टो में कोई अपना खुद का कुछ प्रोजेक्ट हो। चेनलिंक दूसरे लोगों ने आकर एक ऐसा कॉइन बनाया या फिर टोकन बनाया जिसे इन्होंने इथेरियम के ऊपर ही लॉन्च कर दिया। यानी इथेरियम का जो इकोसिस्टम था, इथेरियम का पूरा सिस्टम था, उसी के ऊपर इन्होंने डाल दिया। देखो इथेरियम सेकंड नंबर पे है, उसी पर जाकर चेनलिंक को इन्होंने लॉन्च कर दिया। वैसे ही जो मैटिक है वो भी उसी पर है, और यूनिस्वैप जो है ये भी इथेरियम के ऊपर ही बना हुआ है। अब चेक करने के लिए आप यहाँ पर नीचे आओगे तो कॉन्ट्रैक्ट्स दिखेंगे। कॉन्ट्रैक्ट्स में आप देखो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इथेरियम दिखा रहा है यूनिस्वैप में। तो इथेरियम का मतलब ये है कि ये कॉइन जो बना है वो इथेरियम के ऊपर बना है। जो कॉइन दूसरों के सहारे बने होते हैं उन्हें हम टोकन कहते हैं, यानी यूनिस्वैप एक टोकन हुआ, ठीक। लेकिन जो कॉइन खुद के अपने उस पे बनते हैं, सॉफ्टवेयर पे या खुद की कंपनी पे बनते हैं, खुद के इकोसिस्टम पे बनते हैं, उन्हें हम इथेरियम यानी COINS वगैरह से बोलते हैं। तो कॉइन और टोकन में ये फ़र्क है। कॉइन जो खुद की ब्लॉकचेन पर बने होते हैं और टोकन वो जो दूसरों की ब्लॉकचेन का यहाँ पर सहारा लेते हैं। Tokens do not operate on their own blockchain, देखो लिखा भी हुआ है। इनकी खुद की ब्लॉकचेन होती है। जैसे बिटकॉइन की ब्लॉकचेन है बिटकॉइन, इथेरियम की ब्लॉकचेन इथेरियम, रिपल की अपनी है, BINANCE की BNB है, ठीक। तो ये हो गया। और टोकन्स और CRYPTOCURRENCIES के बीच में ये डिफरेंस देखो दिया हुआ है। यहाँ चेनलिंक जो है वो टोकन है, वहीं इथेरियम जो है वो अपनी खुद की एक CRYPTOCURRENCY है।
तो जो लोग अभी तक इस कोर्स में बने हुए हैं उन लोगों के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको थोड़ा डीप में जाके ब्लॉकचेन समझाना चाहता हूँ, ताकि आप लोगों को एक आइडिया रहे कि ब्लॉकचेन आखिर होता क्या है। क्योंकि अगर मैंने कोर्स एकदम ही बेसिक बना दिया तो आप लोग ब्लॉकचेन को समझ नहीं पाओगे। इसलिए मैंने सोचा है कि ब्लॉकचेन को शुरुआत में नहीं समझाऊंगा उन लोगों के लिए, क्योंकि जिनको जल्दी जल्दी चीज़ें सीखनी हो। अब मैं ब्लॉकचेन को समझाना चाहता हूँ, आप चाहे तो नेक्स्ट टाइम स्पैम पर जा सकते हैं। सबसे पहले ब्लॉकचेन का मतलब होता क्या है?
ब्लॉक ऑफ चेन, यानी कि चेन्स जो होती हैं ब्लॉक्स को चेन के ज़रूर सहारे जोड़ दिया जाए। कई सारे ऐसे डब्बे होते हैं उनको जोड़ दिया जाए तो ये ब्लॉकचेन बन गई। अब इन डब्बों के अंदर आखिर है क्या वो जान लेते हैं। हर एक डब्बे के अंदर होता है एक एक रसीद, एक रसीद जो बताती है कि किसने किसको कितना बिटकॉइन भेजा। एक रसीद के अंदर ये होता है ट्रांजैक्शन की डिटेल, यानी यहाँ पर एक रसीद के कागज़ के अंदर दिया हुआ है कि किसने किसको कितना बिटकॉइन भेजा, और इसमें दिया हुआ है इसने इसको 10 भेजा, उसने उसको 20 भेजा, इसने उसको 5 भेजा। तो तीनों को पिछले एक मैकेनिज्म के ज़रिए जो कि इसको हम कहते हैं हैश, उससे जोड़ दिया जाता है और तीनों एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। ये आपस में जुड़ के एक खाता बुक बना देते हैं और उस खाता बुक को खुद एक डब्बों के अंदर करके एक चेन से जोड़ दिया जाता है। तो ये सब कुछ जो होता है वो ऑनलाइन होता है, डिजिटली होता है, जो आपको देखने को तो नहीं मिलेगा पर समझने के लिए आप ऐसे समझ सकते हो। यानी ब्लॉक की चेन को हम कहते हैं ब्लॉकचेन। तो ये एक ब्लॉकचेन बनाती है और हर एक डब्बे के अंदर क्या है, आपके खातों की यानी कि आपके ट्रांजैक्शन की डिटेल पड़ी होती है, किसने किसको बिटकॉइन भेजे और कितने अमाउंट में भेजे। तो ये होता है कॉन्सेप्ट ब्लॉकचेन का। अब इस खाते बुक को आप देख कैसे सकते हो ये मैं आपको ज़रा बता देता हूँ। आप जाके बिटकॉइन यहाँ पर सर्च कर सकते हो, बिटकॉइन ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर, और आपको यहाँ पर देखने में मिल जाएंगे। ठीक, आप जाओगे blockchain.com और एक्सप्लोरर पर, तो यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर आपको सबसे पहले नीचे आओगे लेटेस्ट ट्रांजैक्शन देखने को मिलेंगे। लेटेस्ट ट्रांजैक्शन में आपको देखो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि सब लोग देख सकते हैं लिटरली। ये कितनी बड़ी उपलब्धि है दुनिया में, आप समझ रहे हो कि यहाँ पर देखो तुरंत अपडेट हो रहा है। इस एड्रेस ने 35 सेकंड पहले, यानी 12:35 पे अभी टाइम चल रहा है 12:35, और 12:35 पर किसी को इतने बिटकॉइन भेजे, इसने किसी को इतने भेजे, इसने किसी को $1800 के भेजे, किसी को $110 के भेजे। ऐसे देखो ये अपडेट हो रहा है। ये है क्रिप्टो की पावर, इसे हम कहते हैं ब्लॉकचेन। तो ब्लॉकचेन में क्या हो रहा है, सब देख पा रहे हैं कि किसी ने किसको भेजे हैं, पर किसी को पता नहीं है कि ये एड्रेस आखिर है किस इंसान का जिसने ये भेजे हैं, जिसने ये किसी को भेजे हैं वो आखिर है कौन। तो यही है ब्लॉकचेन की पावर, हमें पता भी है भेजे हैं। तो अब जैसे मान लो कि हमें ये नहीं पता कि ये किसने है, पर एक आदमी हमारे पास आता है और कहता है कि भैया मैंने तो पैसे भेजे हैं, तो हम ये सच भी प्रूफ कर सकते हैं। कैसे? हम उसके एड्रेस को लेकर यहाँ पर सर्च मारेंगे और सर्च मारेंगे तो हमें पता चल जाएगा जो एड्रेस वो देगा तो यहाँ पर निकल आया, तो इसका मतलब कि उसने जो बोला है वो सच बोला है। तो इस तरह से आप किसी को जाने बिना, किसी के नाम को जाने के बिना उसकी सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है वो चेक कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ ब्लॉकचेन के कॉन्सेप्ट से। ये कितना फैसिनेटिंग चीज़ है, मतलब उसका चेहरा भी सामने नहीं आएगा और उसकी सच्चाई भी पता चल जाएगी। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ ब्लॉकचेन की ज़रूरत क्या पड़ी। ब्लॉकचेन की ज़रूरत पड़ी सेंट्रलाइजेशन की वजह से। सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि जब एक ही इंसान या एक ही अथॉरिटी आपके कामों को, बहुत सारे लोगों को कामों को संभाल रही हो। जैसे बॉब को एलिस को भेजना था कुछ रुपया, उसने भेजने के लिए क्या हुआ, पहले पैसे भेजे बैंक भेजे तो एलिस को, लेकिन वो पैसा पहले गया कहाँ, बैंक को गया। बैंक ने उस पैसे के साथ किया, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ की और उन सब के बीच में बहुत सारा टाइम लग गया, 1 से 2 दिन लग गया और फिर एलिस को वो पैसा गया। मान लो एलिस को जल्दी चाहिए था वो पैसा, लेकिन वो जा नहीं पाया, ये बैंक के कामों की वजह से उनका पैसा रुक गया। मान लो कोई गड़बड़ी आती है, एलिस के चेक में कोई गड़बड़ी आती है, एलिस के डिटेल्स में कोई गड़बड़ी आती है, तो बैंक पूरा पैसा रोक देगा और एलिस को वापस दे देगा। इस केस में क्या होगा, एलिस को जो है पैसा नहीं मिल पाएगा और बॉब को पैसा वापस दे दिया जाएगा। तो इस चक्कर में सेंट्रलाइजेशन आता है, यानी किसी एक को अगर काम सौंपोगे तो वो काम सही से नहीं करता है, कई बार दिक्कतें भी आ सकती हैं। इसी को ख़राब ख़त्म करने के लिए क्रिप्टो बनाया गया, यानी कि बिटकॉइन लाया गया और ब्लॉकचेन को कॉन्सेप्ट लाया। ब्लॉकचेन करता क्या है, बहुत सारे खातों को लिख देता है जोड़ के, जिससे हम चेक भी कर सकते हैं और बैंक की ज़रूरत भी नहीं है हमें बीच में। बैंक भी तो यही काम करता है ना, चेक करता है कि किसी ने किसको भेजे हैं कि नहीं सच में। तो आपका जो डिसेंट्रलाइज्ड होता है ट्रांजैक्शन, उसमें क्या होता है बताता हूँ। जब बॉब एलिस को कोई पैसा भेजता है तो आप देखोगे यहाँ पर कि एक खाते जनरेट होते हैं, आपका एक खाता लिखा जाएगा, उस खाते को एक डब्बे इस तरह से रसीद के अंदर डाला जाएगा और हर रसीद को जोड़ दिया जाएगा कई सारे बॉब एलिस के ट्रांजैक्शन से। उसके बाद जोड़ने के बाद उन्हें एक ब्लॉक के अंदर डाल दिया जाएगा और फिर उन्हें आपस में जोड़ दिया जाएगा इस तरह से लॉक करके। अब ये जो जोड़ दिया जाएगा ये लिखा मिल जाता है आपको यहाँ पर ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर पे, जहाँ पे अपडेट हो रहा है टाइम के साथ साथ, ठीक। तो आप चेक कर सकते हो यहाँ पर कि किसी ने किसी को कितने पैसे भेजे। देखो ये देखो बीच में जो किताबें हैं ये आपके ट्रांजैक्शन है। तो ये जो बन रहा है यहाँ पर लिख के आ रहा है, ये आखिर हो कैसे रहा है, यहाँ पर इसको चेक करने के लिए बैठे रहते हैं माइनर्स। बिटकॉइन को माइन करने वाले लोग वो होते हैं जिनके पास बहुत ही पावरफुल कंप्यूटर होते हैं और उनका कंप्यूटर वो अपने ब्लॉकचेन के ट्रांजैक्शन को चेक करने में लगाते हैं। यानी वो ये चेक कर रहे हैं कि जो बॉब ने एलिस को भेजे हैं वो सही हैं कि नहीं। इसके लिए वो अपना कुछ रिवॉर्ड भी पाते हैं चेक करने के लिए, और इसी को हम माइनिंग कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा ब्लॉकचेन क्या होता है। अगर आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है तो बिल्कुल घबराओ नहीं, इस थोड़े पार्ट को फिर से दोबारा देख लो, ठीक। और सेंट्रलाइजेशन का मतलब ये देखो ये था कि कोई कई सारे लोगों का पैसा एक आदमी संभाल रहा हो, लेकिन डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब ये कई सारे लोगों का पैसा लोग ही संभाल रहे हो। वही लोग भी माइनर्स जो आपका पैसा चेक कर रहे हैं वो लोग ही तो हैं, आम लोग हैं, वो कोई नया अथॉरिटी वगैरह थोड़ी ना, उनका खुद का भी नाम वाम नहीं पता होता। तो इस तरह से डिसेंट्रलाइजेशन ज़्यादा हमारे लिए प्राइवेसी फोकस्ड होता है, हमारी नॉलेज नहीं शेयर होती है, हमारा नाम पता नहीं मांगता। इसमें आपको KYC देनी होती है, इसमें आपको डिटेल देनी होती है, बैंक के पास सारी अकाउंट की डिटेल होती है, आपके पास कितना पैसा है कितना नहीं है, जो कि थोड़ा बहुत प्राइवेसी को लेकर दिक्कतें पैदा करता है।
अब मैं आपको बताऊंगा कि बिटकॉइन की ब्लॉकचेन जिस तरह से होती है उस तरह से कई क्रिप्टोज़ की अपनी ब्लॉकचेन होती है जिन पर उनके खुद के COINS होते हैं। तो आप जब कॉइन सेंड करोगे तो कुछ COINS के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ ऑलरेडी, ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। जब आप BINANCE पर जाते हो और आपको किसी को भेजना होगा तो आपको पब्लिक एड्रेस और प्राइवेट एड्रेस मिलता है, आपको पता ही है। तो वो पब्लिक एड्रेस जो होता है वो आपको सबको दिखाना होता है, प्राइवेट एड्रेस जो होता है वो आपको पर्सनल होता है, जो कि जनरली आपको देखने को नहीं मिलता, वो आपके पासवर्ड से एसोसिएट कर दिया जाता है।
तो मान लो आपको कोई कॉइन भेजना है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होता है कॉइन। ज़्यादातर एक्सचेंजेस पे यही होता है। आपने बिटकॉइन सेलेक्ट किया, अभी आपसे पूछेगा कि किस नेटवर्क पे सेलेक्ट भेजना है। अब यही चीज़ मुझे समझाने के लिए आपको ये चैप्टर बनाना पड़ा। इस चैप्टर में देखेंगे नेटवर्क क्या होता है। नेटवर्क का मतलब है कि यहाँ पर किस ब्लॉकचेन का इस्तेमाल करके इस कॉइन को भेजा जा रहा है। ऐसे समझ लीजिए कि एक रेल की पटरी बिछा दी गई है और उस रेल की पटरी पे कौन से डिब्बे चलेंगे ये अलाउड, ये फिक्स होता है। जैसे बिटकॉइन की अपनी एक रेल की पटरी है, ब्लॉकचेन है, बिटकॉइन ब्लॉकचेन जिसको कहते हैं, उस पर बिटकॉइन ही भेजा जा सकता है, उसके अलावा कोई कॉइन नहीं। इसी तरह से इथेरियम का होता है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, बिटकॉइन को आप अगर भेजना चाहते हो तो बिटकॉइन को अपनी ब्लॉकचेन पे भेज सकते हो। यहाँ पर मान लो यहाँ पर जितने सारे ऑप्शन हैं ये बिटकॉइन की ब्लॉकचेन है। तो आपको बिटकॉइन अगर किसी को भेजना है, डिपॉजिट करवाना है, तो ये आपका खुद का पब्लिक एड्रेस होगा। यहाँ से कॉपी करोगे इस एड्रेस को और किसी को भी भेज सकते हो, ठीक। तो बिटकॉइन जो है आपका, वो आपने यहाँ पर कॉइन सेलेक्ट किया और नेटवर्क जो होता है वो पटरी है जिसका इस्तेमाल करके आप कॉइन लोगे। अब इसकी जगह अगर आप BNB यानी BSC select कर लोगे तो आप जहाँ से भेज रहे हो, जो बंदा आपको भेज रहा है उससे भी आपको कहना होगा कि ये नेटवर्क सेलेक्ट करे, यानी BSC Binance smart chain. और अगर आपको यहाँ पर किसी से भी बिटकॉइन लेना है इथेरियम नेटवर्क पर, तो आप यहाँ पर इथेरियम सेलेक्ट करोगे और इथेरियम पर जो एड्रेस आपको मिलेगा ये एड्रेस कॉपी करके उस बंदे को भेजोगे और उससे कहोगे कि जो नेटवर्क वो सेलेक्ट करे वो इथेरियम सेलेक्ट करे। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जैसे आपको मान लो एक कॉइन भेजना है ट्रॉन TRX, आपने ट्रॉन सेलेक्ट किया, कॉइन भेजना है, नेटवर्क आप कौन सा सेलेक्ट करते हो, ट्रॉन का TRX, तो आपने सेलेक्ट किया तो ये जो एड्रेस है वो उस एड्रेस से बहुत अलग होगा जो BSC में बनेगा। इसीलिए आपको ये एड्रेसों का बहुत ध्यान रखना होता है। नेटवर्क कभी भी गलत मत बताना सामने वाले को, जो आपको भेज रहा है उससे कहो नेटवर्क जो है वो आपका सामने से ही डिसाइड होगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि नेटवर्क हमेशा कॉमन होने चाहिए, मिक्स एंड मैच होना चाहिए, तभी आप इसको सेंड करना, ठीक। तो यही चीज़ आपको मुझे बतानी थी। इस वीडियो को बनाते समय ही मुझे एक और चीज़ का ध्यान आया जो मुझे आपको बतानी है। चलिए हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। अब वो क्या चीज़ है उसके बारे में देख लेते हैं ज़रा। सबसे पहले आपने अगर Twitter पे फॉलो अभी तक नहीं किया है तो कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं हम बिटकॉइन के ऑन चेन को लेकर। ऑन चेन आखिर क्या होता है? ऑन चेन का मतलब है, यहाँ पर आप देखोगे कि जब भी आप कोई भी कॉइन या फिर बिटकॉइन किसी को सेंड कर रहे हो तो आपको बताया मैंने ब्लॉकचेन्स पर क्या होता है कि हर चीज़ पब्लिकली अवेलेबल होती है एड्रेसेस के साथ। मतलब ये ज़रूर पता है कौन किसको कितना भेज रहा है, पर ये नहीं पता वो एड्रेस किसका है, वो वॉलेट किसकी है। तो इस तरह से क्या किया गया, कुछ सॉफ्टवेयर्स बन गए, कुछ ऐप बन गई ऐसी जो ये चीज़ ट्रेस करने लगी, यानी ट्रैक करने लगी कि कौन कितना भेज रहा है और किस अमाउंट में भेजा जा रहा है। तो इस चीज़ को हम क्या करते हैं, इसका एनालिसिस करने पर हमें कई बार अच्छी अच्छी चीज़ें पता चल जाती हैं कि कब बिटकॉइन उठेगा कब नहीं उठेगा, ये चीज़ें पता चल जाती हैं। जैसे कि जब भी सबसे ज़्यादा पीक आती है तब आप देखोगे कि बिटकॉइन के जो ऑन चेन एड्रेसेस हैं, नंबर ऑफ एक्टिव एड्रेसेस कौन से हुए, यानी वो एड्रेसेस, वो खाते जिनमें कॉइन अक्सर भेजा जा रहा है और ख़रीदा जा रहा है, एक्टिव है, ठीक, वो एक्टिव एड्रेसेस बढ़ जाते हैं जब भी बिटकॉइन अपने पीक पे होता है। तो देखो एड्रेसेस बढ़ गए थे, यहाँ पर भी बढ़े थे 2018 के समय में, 2017 में दिसंबर 1.1 मिलियन हो गए थे, और यहाँ पर जब पीक हुआ था तब यहाँ पर देखो कितने ज़्यादा बढ़ गए थे। तो इस तरह से एड्रेसेस जो होते हैं वो एक्टिव, वो बढ़ते ही रहते हैं और ये बढ़ते ही रहेंगे ओवर टाइम, जैसे जैसे लोगों को पता चलेगा क्रिप्टो के बारे में। तो ऑन चेन एनालिसिस इसी को कहते हैं, जब हम ट्रैक करने वाली चीज़ों को देखते हैं। चाहे आप यहाँ पर देख लो फीस कितनी जा रही है, तो आप ये भी देख लो एक्सचेंजेस में जितनी फ़ीस लग रही है वो कब बढ़ती है कब नहीं बढ़ती है और कब क्या होता है, वो चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। जैसे आप यहाँ पर ये भी चेक कर सकते हो कि माइनर्स कितना कमा रहे हैं, माइनर्स का टोटल रेवेन्यू कितना आ रहा है, इनफ्लो कितना आ रहा है। तो ये सब आपको कहाँ मिल रहा है, ग्लासनोड पे अकाउंट बनाने पे मिलेगा। ग्लासनोड सबसे बड़ी ऐप है, वरना आप चाहो तो दूसरी वेबसाइट्स पर भी जा सकते हो। जैसे कि आप देख लो यहाँ पर कॉइन ग्लास भी एक अच्छी वेबसाइट है, कॉइन ग्लास, तो आप कॉइन ग्लास पर भी जा सकते हो। ये coinglass.com है, इस पर भी आप ऑन चेन चीज़ें देख सकते हो, कितने लोगों का लिक्विडेशन हुआ, कितने लोगों ने अपना पैसा हारा है, यूएस डॉलर कहाँ चल रहा है, क्रिप्टो फियर एंड ग्रीड कहाँ चल रहा है। फियर एंड ग्रीड क्या होता है, मतलब डर बना हुआ है मार्केट में, कई चीज़ें इसमें देखी जाती हैं, डर देखा जाता है कितने लोग ग्रीडी हैं कितने लोग डर हैं। यहाँ देखो, यहाँ पर भी आपको ऑन चेन देखो देखने को मिलता है, फ्यूचर्स में कितना ऑन रिपोर्ट निकला है, कितना ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पर बिटकॉइन पेपल वॉल्यूम कितनी बन रही है, यहाँ पर बिटकॉइन का MARKET CAP किस हिसाब से बढ़ रहा है, यहाँ पर ऑप्शंस में क्या चल रहा है, CME क्या चल रहा है, सब कुछ यहाँ पर क्लियरली दिखता है। और आप यहाँ पर ये देख सकते हो कि बिटकॉइन का फंडिंग रेट क्या है, मतलब जब भी लेवरेज कोई लेता है तो उसमें फीस देनी पड़ती है, वो भी दिखा देता है। तो आपको यहाँ पर एक्सचेंज के हिसाब से BINANCE पे भी दिखा देता है, BINANCE में कितने लोग ऑप्शन में TRADING कर रहे हैं और फ्यूचर्स में कितनी TRADING कर रहे हैं, ये भी दिखा देता है। तो कुल मिला के ऑन चेन एनालिसिस हम इसी को कहते हैं, जब हम बिटकॉइन के खाते, एड्रेसेस, उसकी ब्लॉकचेन की वजह से ये चीज़ें देखते हैं कि कहाँ पर कितना यहाँ पर क्या भेजा जा रहा है क्या नहीं भेजा रहा है, और उससे ही हम ये डिसाइड करते हैं कि प्राइस उठेगा या नहीं उठेगा। तो ये एक चीज़ होती है सिंपल, ठीक। Thank you so much for watching this video.